नमस्कार साथियों, वो मेरे प्यारे पशुपालक भाइयों, मैं डॉक्टर Durgesh Katara और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर grow vet man. साथियों, आज मैं एक ऐसी बीमारी और एक ऐसी तकलीफ़ के बारे में बात करने वाला हूं जो हमारे पशुओं में बहुत ज़्यादा देखी गई है और हमारे पशुपालक भाई और किसान भाई उस बीमारी से इतना परेशान हो जाते हैं और ना ही उस बीमारी तक वो पहुंच पाते हैं और काफ़ी इलाज कराने के बाद भी उन्हें कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता है। तो साथियों, उस बीमारी के बारे में बात करने से पहले यदि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें व चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबाएं ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। स्क्रीन पर आप जो ये buffalo देख रहे हैं साथियों, इस ये एक बीमारी से ग्रसित है जिसको बोलते हैं हम स्किन प्रॉब्लम। जी हाँ साथियों, त्वचा रोग। पशुओं में भी त्वचा रोग एक आम रूप से देखा गया है और काफ़ी इलाज कराने के बाद भी इसमें हमें रिलीफ बहुत ही कम मिल पाता है। यदि हमने त्वचा के अकॉर्डिंग, यानी पशु के अंदर जैसा रोग है उसी के अकॉर्डिंग उसका treatment किया तो साथियों ये बिल्कुल अपने आप में फिट हो जाता है। लेकिन त्वचा रोग साथियों, थोड़ा इसके ऊपर बात करते हैं तो जो त्वचा रोग होता है वो बैक्टीरियल भी होता है, वायरल भी होता है, फंगस भी होता है। तो एक तो होता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन के द्वारा, दूसरा साथियों विषाणु इन्फेक्शन के द्वारा, और तीसरा फंगल इन्फेक्शन के कारण, और जो चौथा होता है साथियों, बहुत सारे परजीवी हमारे पशु को जब उसकी बॉडी पर खून चूसते हैं तो उससे भी हमारे पशु के शरीर में खुजलियाँ हो जाती हैं। लेकिन ये जो खुजलियाँ होती हैं साथियों, ये अपने स्थान पर पशु इन्हें खुजलाता रहता है और बार-बार परेशानी होती है। dermatitis कंडीशन साथियों eczema रूप में भी हो सकती है, जैसा कि इस buffalo के पैर पर मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ग्रामीण भाषा में इसे eczema या छाजन का रूप भी बोलते हैं और इससे पैर पर काफ़ी जख्म बन जाते हैं, जिस प्रकार इस buffalo के पैर पर जख्म बने हुए हैं। ये देखिए, इसके पैर पर मक्खी भी बैठी हुई है और इसे खुजलाने में बड़ा आराम मिलता है साथियों। पशुपालक भाई का कहना है कि उन्होंने इसे काफ़ी treatment कराया है, लेकिन उनको कोई भी आराम इसमें नहीं मिला है। इसके शरीर पर अन्य रूप से भी देखिए मेरे साथियों, जो ये dermatitis कंडीशन है जिसका रूप eczema बन चुका है साथियों, इसे हम किस प्रकार से सही करें, आज इस बात को लेकर के थोड़ा बात करेंगे। लेकिन साथियों, यदि हमारे पशु के शरीर पर बैक्टीरियल खुजली है तो आप एंटीबायोटिक्स का प्रयोग करें, साथ में कोई भी मल्लम लगाएं। यदि वो वायरस टाइप से इन्फेक्शन है स्किन पर, जैसे लंपी स्किन disease के अंदर हमारे शरीर की त्वचाओं पर गांठ बन जाती है, जख्म बन जाते हैं, तो उसका अलग treatment होता है साथियों। आज मैं जिस treatment के बाद में बात करता हूँ, कुछ स्किन disease को साथियों हमने पेट के कीड़ों की वजह से भी देखा गया है। यदि इस कंडीशन में हैं तो फिर हमें उनका साथियों डिवर्मिंग भी करानी पड़ेगी, फिर उसके बाद में उसका इलाज करेंगे। तो eczema का जो eczema है, जिसे हम छाजन के रूप में जानते हैं साथियों, ये छाजन दो तरह की से होता है। एक तो होता है ड्राई छाजन, एक होता है साथियों लिक्विड छाजन। यानी जो छाजन ड्राई में होगा वो बिल्कुल खुशक और सूखा होगा, और जो लिक्विड कंडीशन में होगा साथियों वो एक मवाद टाइप से और गीला रहेगा और उसमें से पस जैसी कंडीशन दिखाई देगी आपको। अब इन दोनों का हम treatment किस प्रकार करेंगे, एक नॉर्मली और एक आयुर्वेदिक कंडीशन के दो नुस्खे आपको मैं आज बताने वाला हूं, जिससे आप कैसा भी पैर पर छाजन हो उसे बिल्कुल जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। तो साथियों, सबसे पहले हमें लेना होगा सैलिसिलिक एसिड व टेनिक एसिड। ये दोनों साथियों आपको 25-25 ग्राम की मात्रा में लेनी है और इन दोनों को मिक्स करके एल्कोहल, एल्कोहल में डाल करके इसके पैरों पर अच्छी तरीके से मालिश करनी है। और ये मालिश साथियों आपको लगातार 4 से 6 दिन तक करनी है। साथ में यदि आप कोई बोलस या इंजेक्शन अपने पशु को खिला सकते हैं तो बोलस के रूप में साथियों मार्केट में मेडिकल स्टोरों पर बोलस आती है जिसका नाम होता है आइवरमेक्टिन हंड्रेड एम जी व आइवरमेक्टिन डेढ़ सौ एम जी। ये दो फॉर्म में आती है। वेट के अकॉर्डिंग आप अपने पशु को खिला सकते हैं। साथ में यदि बोलस नहीं है तो आप अब किसी भी अन्य डॉक्टर से आइवरमेक्टिन टेन एम एल पशु के सबकुटेनियम यानी उसकी खाल के अंदर पशु में दिलवा सकते हैं। इस विधि से साथियों इस पशु का जो पैर का छाजन है वो बिल्कुल फिट हो जाएगा और ये शिकायत दोबारा से नहीं रहेगी। धन्यवाद।